सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का wifistudy two point O के इस खास सेशन में, जिसमें हम लोग best two hundred plus current affair with static G K का सेशन लेके चल रहे हैं। यानी कंप्लीट जनरल अवेयरनेस, चाहे बैंक हो, एस एस सी हो, रेलवे हो, जिसकी भी तैयारी कर रहे हो, करंट अफेयर ही डोमिनेट कर रहा है। Static GK भी करंट से ही निकाले जा रहे हैं दोस्तों, इसलिए इस सेशन को देखना आपके लिए बहुत आवश्यक है, बहुत ज़रूरी है। एक बार ताबड़तोड़ तरीके से शेयर कर दीजिएगा मेरे भाई, एक बार दबा के शेयर कर दीजिएगा। और जितने भी लोगों का आर बी आई ऑफिस attendant में आज जो है निकला है, उन सभी को बधाई हो। और जिनका नहीं निकला है वो ये समझ लो कि वो ग्रुप डी की जॉब है, नहीं निकला तो कोई बात नहीं, भगवान ने कुछ अच्छा चुना होगा तुम्हारे लिए, ठीक है। कुछ group C, group B, bank, P O, कुछ बड़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी चुनी होगी, तो इसलिए भगवान के फैसले पे अपना भरोसा रखो। चलो शुरू करते हैं दोस्तों। यहाँ पर टॉप एजुकेटर के साथ यहाँ पर Unacademy सत्तर से ज़्यादा टीचरों का एक आपके लिए जो है एक कुंभ, एक महामिलन आपका करा देता है कि आपको अलग अलग जगह भटकने की जरूरत नहीं है। यानी चौरासी लाख योनियों में भटकने के बाद मोक्ष की प्राप्ति आपको यहाँ पे हो जाती है। यहाँ पे दोस्तों सारे बैचेस भी स्टार्ट हो गए हैं, आप इसे जो है ज्वाइन कर सकते हैं। सात जुलाई से ये बैचेस स्टार्ट हो गए हैं दोस्तों, जिसमें आपको बीस हज़ार क्वेश्चन, चालीस हज़ार जो है आपको रिकॉर्डेड कंटेंट और आने वाले भविष्य में भी जो आपके बैचेस बनेंगे और जो टीचर आएंगे उन सभी के बैचेस यहाँ पे मिल जाएंगे। अभी सात जुलाई से जो बैच एस बी आई clerk के लिए और आर आर बी के लिए आया है, तीस जून को भी आया था, ये सब आप ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन P S R ten code use करेंगे तो दोस्तों आप स्कॉलरशिप टेस्ट में भी जीत सकते हैं। दस तारीख को, अरे दस बजे होता है सुबह संडे को, ठीक है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए इसके बाद अगर बात की जाए दोस्तों, तो अगर आप एक साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं, अलग अलग बैचेस लेने की जरूरत नहीं है, एक बार सब्सक्रिप्शन ले लीजिए तो सारे बैचेस, सारे टीचर जो आने वाले भी हैं वो भी इंक्लूड हो जाते हैं। बारह महीने का लेंगे तो चार महीने का एडिशनल मिलेगा, अगर चौबीस महीने का लेंगे तो छः महीने का एडिशनल मिल रहा है। इस समय प्राइजेस भी हाई होने वाले हैं। फाइव एट फाइव जीरो आपके लिए P S R ten use करने के बाद जो टेन परसेंट डिस्काउंट के बाद जो प्राइस आएगा वो फाइव एट फाइव जीरो आएगा दोस्तों, जो आप लोगों के लिए इस समय बेस्ट ऑफर चल रहा है। इसको आप अवेल कर लें ना, फिर ये ऑफर छूट जाएगा। बैंक S S C combo offer भी है दोस्तों, पी एस आर टेन आपको कोड यूज करना है, ठीक है।
तो यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे एक साल पे चार महीने और दो साल पे छः महीने, ठीक है। Daily live classes, unlimited access और ये सारी चीज़ें, टेस्ट सीरीज सब कुछ मिल रहा है। All set, crack it. तो दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने जो best two hundred plus series से जितने भी हम लोग ने यहाँ पे सिलेक्शन दिए, जैसे कि जो हमारे रेगुलर स्टूडेंट रहे हैं, जैसे कि आपको याद है जो इस नाम से लड़का आता है हमारे या शो में, नाम है प्रीतम प्रजापति, जिसे जो अक्सर piyush sir का लाडला लिखता है अपने आप को, piyush sir का लाडला नाम से चैनल भी चलाता है अपना यूट्यूब पे, तो उसका भी हो गया आरबीआई ऑफिस अटेंडेंट में, ठीक है। यहाँ देखिए श्री राम जी बता रहे सर मैं आरबीआई ऑफिस अटेंडेंट में शॉर्टलिस्ट हो गया, मुंबई ऑफिस है सर, बहुत बहुत धन्यवाद, आपकी वजह से जीए में थर्टी अटेम्प्ट कर पाया, thank you so much. Bablu करे सर गूगल भी बोलता है मेरा चांद मुझे आया है नजर आपको देखकर, क्या बात है। तो भाई श्री राम जी जैसे बहुत सारे लोगों को सिलेक्शन मिला है इसी best two hundred plus series से, जो कि मैं पिछले कई चैनलों में चलाता आया हूं। और ये सीरीज आपकी नैया पार लगाने के लिए काफ़ी है दोस्तों, क्योंकि इसमें मैं कुछ भी नहीं छोड़ता हूं, चाहे वो एसएससी लेवल का हो, रेलवे लेवल का हो, दिल्ली पुलिस के एग्जाम दे के आए बच्चे उन्होंने भी कहा, सीएचएसएल का एग्जाम दे के आए उन्होंने भी कहा सर इससे बाहर कुछ नहीं आना है। तो बस आप लोग भी दोस्तों आंख बंद करके बस एक भरोसा कीजिए। पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, यहाँ कुमकुम राय बता रहे हैं, बिल्कुल वेरी गुड। तो दोस्तों कल मैंने एक होमवर्क क्वेश्चन दिया था आप सभी को, भाई जिनकी नौकरी लग गई, अब जैसे ये मुंबई में हुए, उधर हो गए वो कानपुर रीजन में प्रीतम, तो भाई मजे करो अब, भाई आरबीआई गांव में है ही नहीं, कानपुर में है, और आ, कानपुर रीजन में होगा तो, लेकिन लखनऊ में उसकी ऑफिस होगी, ठीक है। तो खैर कल का यहाँ पे जो आपका कल का जो यहाँ पे होमवर्क क्वेश्चन था वो क्या था कि भारत की सबसे ऊंची झील कौन सी है, भारत की सबसे ऊंची झील कौन सी है, यहाँ पे आपको बताना है। तो कल जो है इसे बताया था दोस्तों केवल एक बंदे ने, और उस बंदे का नाम है अनुराग कफालतिया। मैंने कहा था जो लोग भी ऑफलाइन कमेंट में बताएंगे, यानी कि शो खत्म होने के बाद जो नीचे कमेंट आता है उसमें जो बताएंगे, तो अनुराग कफालतिया ने ये बताया था कि ये सिक्किम के उत्तरी भाग में अठारह फीट की ऊंचाई पर स्थित है, जो भारत की सबसे ऊंची झील है, ठीक है। सिक्किम में कौन सा झील है? चोलामू झील। कौन सा झील मेरे भाई? चोलामू झील की बात हो रही है, ठीक है। इसे अगर इंग्लिश में देखा जाए तो सोलामू कहेंगे, सोलामू, शो मेरे हिसाब से उधर के एरिया में सो जो है ये टी एस ओ, ये झील के लिए ही यूज होता है। जैसे ला यूज होता है दर्रा के लिए, नाथुला दर्रा, जोजिला दर्रा। एक्चुअली में ला इंग्लिश में दर्रा को ही कहते हैं। अब हम ला भी बोल रहे हैं, दर्रा भी बोल रहे हैं। जैसे केरल वाले शोला भी बोलते हैं, नेशनल पार्क भी बोलते हैं, वैसे यहाँ सो लामू। अच्छा, सो से याद आया दोस्तों, अभी बयालीसवां रामसर स्थल जो चुना गया आर्द्र भूमि, आर्द्र भूमि वेटलैंड, वो कौन सा चुना गया है? रामसर ईरान की साइट है, ईरान का शहर है, जहां पे उन्नीस सौ इकहत्तर में ये आर्द्र भूमि संरक्षण के लिए संधि हुई थी। बयालीसवां जो रामसर स्थल है, चौबीस लिख गया मैंने, वो है सोकर झील। सोकर झील कहाँ? ये लद्दाख में है दोस्तों। सोकर लेक कहाँ पे है? ये लद्दाख में, ठीक है, क्लियर है। ये बयालीसवां रामसर स्थल। इकतालीसवां कौन सा है? सूर सरोवर झील, कीटम झील, आगरा वाला, ठीक है, क्लियर है। तो और जो जो भी यहाँ पे सेलेक्ट होते जा रहे हैं भाई, मुझे टेलीग्राम पे बता देना और एक सक्सेस स्टोरी बना देना, एक सक्सेस स्टोरी वीडियो बना देना, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। हेलो सर, मैंने भी रिप्लाई किया, मेरा नाम कैसे नहीं आया? तुम्हारे लिए कुछ बढ़िया नौकरी लिखी हुई है भाई, समझ रहे हैं? कभी भी जिंदगी में आपकी सोच छोटी हो सकती है, ऊपर वाला जिसने आपको बनाया उसकी सोच छोटी नहीं है, वो ब्रॉड सोच रहा है आपके लिए, ठीक है। तो कभी अगर आपको किसी भी चीज में असफलता मिल रही है या जो आप चाह रहे हो वो नहीं मिल रहा, तो फिर वो किसके मन का हो रहा है? ऊपर वाले के मन का हो रहा है। और ऊपर वाला आपसे बहुत बड़ा है, आप उसके आगे कीड़े मकोड़े के बराबर है, पृथ्वी तक कीड़े मकोड़े के बराबर है, तो वो कुछ बड़ा प्लान कर रहा है आपके लिए। ये सब छोटी मोटी जॉब आपको नहीं देने वाला, group D job, tenth pass वालों की जॉब क्या करोगे लेके? दोस्तों टेंथ पास वालों को टेंथ पास वालों की जॉब लेने दीजिए, आप लोग कुछ बड़ा कीजिए, उस ये ऊपर वाले की नहीं। और जिनकी हो गई है नौकरी पक्की, उनसे भी मेरी विनती है कि प्लीज आगे की तैयारी करेंगे। ये कोई आपकी जिंदगी का डेस्टिनी नहीं था, ये एक बस एक माइलस्टोन था, एक स्टेशन था, ठीक है। तो दोस्तों देवताल झील ये जो है दो हज़ार ग्यारह तक सबसे बड़ी झील रही है भारत की, है ना। ये तुम्हारी जो राक्षस ताल भी इसे कहा जाता है, क्या कहा जाता है? राक्षस ताल भी कहा जाता है। वुलर झील जो है दोस्तों ये कश्मीर में है, ये कश्मीर में है मेरे भाई। ये सबसे बड़ी किसकी? मीठे पानी की झील है, ताजे पानी की झील। चिल्का झील दोस्तों ये उड़ीसा में है, ये उड़ीसा में है मेरे दोस्त, और ये सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, ठीक है, क्लियर है। क्या बात है ऋषभ जैन, क्या बात है, बहुत बढ़िया।
सिलेक्शन होगा भाई, जो इतनी तल्लीनता से अपने गुरु की सेवा में लगता है उसका सिलेक्शन होता है। आप देखो प्रीतम प्रजापति एकदम लाइव एग्जाम्पल है, इतना बच्चा लगा रहता है piyush sir के लिए वीडियो बनाना, तो ये करना वो करना, एक्टिव रहना। और ऐसे बहुत सारे बच्चे, शिवानी है, ऐसे बहुत सारे बच्चे जो कभी ना कहीं, दशरथ है, बहुत सारे ऐसे बच्चे जो कहीं ना कहीं बेड़ा पार हो ही जाएगा। एकदम मत घबराइए आप लोग सब लोग। तो कैसे प्रीतम का हुआ वैसे सबका होता चला जाएगा। लोकटक झील पर दोस्तों केबुल लामजाओ नेशनल पार्क है मणिपुर में। के कहाँ है लोकटक झील? केबुल लामजाओ। केबुल लामजाओ दुनिया का पहला तैरता हुआ नेशनल पार्क है। केबुल लामजाओ नेशनल पार्क दुनिया का पहला तैरता हुआ नेशनल पार्क है। क्लियर है? चोलामू झील यहाँ पे राइट आंसर हो गया। अब दोस्तों StaticGK की अगर हम लोग बात कर ही रहे हैं, ये राक्षस ताल जो है उत्तराखंड की अब सबसे बड़ी झील है, ठीक है। तो दोस्तों अगर भारत के कुछ महत्वपूर्ण StaticGK की अगर हम लोग बात कर लें तो भारत का जो राष्ट्रीय चिन्ह है दोस्तों अशोक स्तंभ, वो सारनाथ से लिया गया है, जिसमें चार शेर हैं। अशोक स्तंभ वो सारनाथ से लिया गया है, जहां पे महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था वाराणसी में, सारनाथ में, मयूर विहार में, जहां पे मोदी जी सांसद है वाराणसी से, जिसे का प्राचीन नाम काशी है, जहां काशी विश्वनाथ कॉरिडोर बन रहा है तीन सौ बिल्डिंग्स को गिरा करके। दोस्तों इसी राष्ट्रीय चिन्ह के नीचे तुम्हारा लिखा रहता है सत्यमेव जयते। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? मुंडकोपनिषद से लिया गया है, मुंडकोपनिषद से लिया गया है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है? चलो बहुत बढ़िया। दोस्तों उस अशोक स्तंभ में ऊपर तो चार शेर है, नीचे एक घोड़ा है जो महात्मा बुद्ध जब घोड़े से जिससे ज्ञान प्राप्ति के लिए अपने महल छोड़ के निकले थे तो घोड़े से निकले थे, उसका प्रतीक है। एक हाथी है। महात्मा बुद्ध की माता जी को एक सपना आया था कि सफेद हाथी उनके गर्भ में प्रवेश कर रहा है, तो वो जो है मेरे भाई वो एक दिव्य प्रकाश आ, का एक सपना था। तो कहीं ना कहीं बुद्ध जी को रिप्रेजेंट करता है, महात्मा बुद्ध को। उसमें जो है एक बैल भी है, वृषभ राशि महात्मा बुद्ध की राशि है, और एक शेर है जो कि शौर्य का और शांति का प्रतीक भी है, है ना। और दोस्तों साहस का प्रतीक भी है, धैर्य का प्रतीक भी है। भारत रत्न भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है जो उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुआ। उन्नीस सौ चौवन में ही पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण भी शुरू हुआ और फिल्म फेयर अवार्ड भी शुरू हुआ। ठीक है, क्लियर है?
ये हो सकता है कि सुमित भाटी और जितने भी लोग हैं जिनका नहीं हुआ, ऐसा हो सकता है बेटा तुम्हारे जोन में वैकेंसी कम रही हो, तुम्हारे मेहनत में कोई कमी नहीं है। ये मत सोचो कि तुम्हारा जो है कि कहीं मेहनत में कमी हो सकता है तुम्हारे यहाँ वैकेंसी कम हो। सर्वोच्च वीरता का वीरता का पुरस्कार जो दिया जाता है आर्मी वालों को, वो परमवीर चक्र होता है, ठीक है। सबसे लंबी सहायक नदी यमुना है, सबसे लंबी नदी गंगा है मेरे भाई। गंगा जो है भागीरथी और अलकनंदा मिल करके देवप्रयाग में गंगा का निर्माण करती है, दोनों के मिलने से गंगा बनती है, ठीक है। वुलर झील कश्मीर में सबसे बड़ी झील है, मीठे पानी की, ताजे पानी की। सबसे खा, बड़ी खारे पानी की झील जो है वो चिल्का झील है उड़ीसा में, ठीक है। सबसे बड़ी जो मानव निर्मित झील है वो रिहंद बांध के बनने से, रिहंद डैम के बनने से सोनभद्र में बनी है, यूपी में, यूपी में सोनभद्र में, ठीक है, जिसे हम कहते हैं गोविंद वल्लभ पंत सागर डैम। और मेरे हिसाब से गोविंद वल्लभ पंत जी यूपी के पहले मुख्यमंत्री थे, जहां तक मुझे पता, ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। अब दोस्तों सबसे बड़ी जो पर्वत चोटी है, वैसे तो दुनिया की माउंट एवरेस्ट है हिमालयन सीरीज की, अट्ठासी सौ अड़तालीस मीटर उसकी जो है ऊंचाई है। अब आठ दशमलव आठ छः मीटर और बढ़ गया है। चाइना और नेपाल ने अभी इसकी जो है कि ऊंचाई को नापा है, ठीक है, लेकिन मतलब छियासी सेंटीमीटर बढ़ गया। लेकिन अगर देखा जाए तो गॉडविन ऑस्टिन, गॉडविन ऑस्टिन दोस्तों, जिसे के टू काराकोरम सीरीज में है, गॉडविन ऑस्टिन काराकोरम पहाड़ी में के टू जिसे कहा जाता है, वो भारत की सबसे ऊंची चोटी है जो पी ओ के में है, जो पी ओ के में, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में। अगर भारत में बात करो, ये काराकोरम सीरीज को हटा दो, हिमालयन सीरीज की बात करो, तो सिक्किम का कंचनजंगा जो है वो भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी जहां आप जा सकते हैं, दुनिया की तीसरी सबसे ऊंची चोटी। सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर दोस्तों मुंबई है, और सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला जो है वो ठाणे है। सबसे कम जनसंख्या वाला जिला दिबांग घाटी है जो अरुणाचल प्रदेश का जिला है, और वो सबसे कम पॉपुलेशन डेंसिटी वाला डिस्ट्रिक्ट भी है। सबसे अधिक पॉपुलेशन डेंसिटी वाला डिस्ट्रिक्ट नॉर्थ ईस्ट दिल्ली है, छत्तीस हज़ार लोग <clears throat> पर स्क्वायर किलोमीटर रहते हैं। सोच सकते हो भारत की जो जनसंख्या घनत्व तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, तीन सौ बयासी पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर, लेकिन नॉर्थ ईस्ट दिल्ली छत्तीस हजार। दिल्ली सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश है, यूनियन टेरिटरी है, ग्यारह हजार तीन सौ बीस लोग रहते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर। सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला अगर स्टेट बात करें तो वो बिहार है, ग्यारह सौ दो लोग रहते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर। लेकिन दिल्ली से दस गुना कम है, लेकिन दिल्ली यूनियन टेरिटरी है, ये स्टेट में टॉप पर है। दोस्तों अगर बात कीजिए भारत का सबसे बड़ा क्षेत्रफल में यूपी ही था सन दो हज़ार के पहले तक, लेकिन यूपी से उत्तराखंड सन दो हज़ार में अलग हुआ। बीस साल हुए हैं उत्तराखंड को बने हुए, ग्यारह मुख्यमंत्री हो गए, एक सृष्टि गोस्वामी को जोड़ लो तो बारह हो गए, एक दिन की मुख्यमंत्री बनी थी। राजस्थान अब एरिया वाइज सबसे बड़ा भारत का राज्य, और सबसे छोटा कौन सा है? गोवा। गोवा जो कि हंड्रेड परसेंट नल जल कनेक्शन भी दे दिया, जो रेतों के टीलों का पार्क बनाया जिसने। दोस्तों अगर जनसंख्या वाइज देखी जाए तो यूपी सबसे ज्यादा है, करीब जनगणना दो हज़ार ग्यारह सेंसस दो हज़ार ग्यारह के अनुसार उन्नीस पॉइंट नौ पाँच करोड़, यानी कि अगर इसे राष्ट्र घोषित कर दो तो ये पांचवा सबसे बड़ा देश हो जाएगा। सबसे पहले चाइना, फिर इंडिया, फिर यू एस ए, फिर इंडोनेशिया, फिर ब्राजील। और ब्राजील की आबादी जो है यूपी से कम है, तो इसे राष्ट्र घोषित कर दो, पांचवा सबसे बड़ा राज्य हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है? इस बार ऋषभ बिल्कुल सभी लोगों का हो जाएगा मेरे भाई, तुम लोग एकदम टेंशन मत लो यार, बहुत दुखी हो जाता हूँ तुम लोग ऐसे मैसेज करते हो। बिल्कुल हो जाएगा, रुलाओगी क्या? जिनका नहीं हुआ उनके मैसेज देख करके मैं एक इमोशनल हो जाता हूँ, ठीक है। इसलिए मेहनत करो, मैं भी तुम्हारे साथ मेहनत करूँगा, तुमसे ज़्यादा मेहनत करूँगा। बस इस बार सिलेक्शन दिलाना है और लेना है तुम्हें। कोई कुछ भी कहे कहने दो, कोई भी कुछ भी कहे, लोग तो कुछ भी कहते हैं। लोग कहते हैं सर आप पैसे के लिए छोड़ दिए। अरे भाई साहब, मुझे पहले इतना पैसा पहले भी मिलता था जितना बाकी वहाँ के टीचरों को नहीं मिलता था। मेरा पंद्रह सोलह साल का एक्सपीरियंस है, मुझे ऑलरेडी अड्डा में भी बहुत पैसा मिलता था, एग्जामपुर में भी बहुत पैसा मिलता था। अब लोग कह रहे हैं Unacademy में आप पैसे के लिए छोड़ दिए। अरे भाई साहब, जो लोग को नहीं मिलता था उन लोग से बोलो ना ये बात। मैं यहाँ पे आया हूँ, मेरे कोरोना में मैं जीवन मौत से झेला, मैं अब नहीं जाना चाहता हूँ, मेरा परिवार नहीं अलाउ करता है दिल्ली जाना। लेकिन बोलने वाले कुछ भी बोलेंगे, सबका मुंह थोड़ी रोकोगे ना। मैं जवाब देने वाला हूँ, मैं जवाब दूंगा तो मैं उनके लेवल पे हो जाऊंगा, मुझे उनके लेवल पे नहीं उतरना है। कभी भी सुअर से नहीं लड़ना चाहिए। क्यों? क्योंकि सुअर से लड़ोगे तुम गंदे हो जाओगे, उसको मजा आ रहा होगा, वो तो कीचड़ में है ही, उसको तो यही काम है उसका। उसके साथ लड़ोगे तो उसको और मजा आएगा, वो तो खेल रहा है और तुम हो रहे हो गंदे। तो इसलिए ऐसी सिचुएशन में लोगों को बोलने दो, और फेमस कर रहे हैं वो तुमको, जो लोग नहीं जानते वो भी जानेंगे। कौन है सर जिनको इतना पैसा दे रहा है Unacademy? कौन है? लग रहा है बहुत तगड़ा सिलेक्शन दिलाते हैं, लगता है बहुत बड़े टीचर हैं। अच्छा है ना, प्रचार कर रहे हैं फ्री में, दिक्कत क्या है? दोस्तों कहने दो लोगों को, तुम अपना टेंशन मत लो, तुम अपनी तैयारी में मन लगाओ, इन सब चीजों से निराश नहीं होते, इन सब निगेटिविटी से भागते नहीं है दोस्त। राज्यों के अनुसार सबसे ज्यादा वन आच्छादित राज्य, सबसे ज्यादा जंगल कहाँ पे है? एम पी में है, एम पी में है। चलो लग रहा है सही हो गया, नहीं? <clears throat> रिफ्रेश कर लो सब लोग, सब लोग रिफ्रेश कर लो, ठीक है दोस्तों। अगर बात करें सबसे ज्यादा जंगल बढ़े कहाँ पे हैं तो वो कर्नाटक हो जाएगा। दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा दोस्तों सुंदरवन डेल्टा। दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश कहाँ होती है? मासिनराम में, मेघालय में, जहां चेरापूंजी भी है बगल में। भारत का सबसे लंबा नदी पुल जो है जवाहर सुरंग नहीं, अरे महात्मा गांधी सेतु नहीं है पटना वाला, अब कौन सा है? भूपेन हजारिका सेतु, जो अरुणाचल प्रदेश को अरुणाचल प्रदेश को आसाम से जोड़ता है। किससे जोड़ता है? आसाम से जोड़ता है। आज आसाम के पूर्व मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल भी कैबिनेट मंत्री बन गए, पहले भी ये खेल मंत्री थे दो हज़ार चौदह में। दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो आसाम का था ये सादिया गांव, जहां से भूपेन हजारिका जीते, और ढोला गांव अरुणाचल प्रदेश का था। युद्ध की परिस्थिति में दक्षिण तिब्बत कहता है अरुणाचल प्रदेश को चीन, तो चीन से युद्ध के लिए ये बनाया गया है दोस्तों। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी पर, लोहित नदी पर ये पुल बना है। नौ पॉइंट एक पाँच किलोमीटर का है। ब्रह्मपुत्र इतनी चौड़ी नदी है भी, तो लोहित रिवर पर बना है और इस पर से टैंक ले जाया जा सकता है दोस्तों, इतना मजबूत बनाया गया है युद्ध की परिस्थिति में, ठीक है। इसके बाद दोस्तों भारत का लम, सबसे लंबा रेलवे ब्रिज जो है वो बोगीबिल ब्रिज है। वो कौन सा है? बोगीबिल ब्रिज है, जिसे अटल जी ने बनवाना शुरू किया था। छह फीट टावर के बराबर इसमें लोहा लग गया, दो हज़ार तीन में शुरू हुआ था। पच्चीस दिसंबर को अटल जी का बर्थडे गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाया जाता है, सुशासन दिवस के रूप में, तभी इसका उद्घाटन किया गया। दो फ्लोर का है, नीचे रेलवे की दो ट्रैक है, ऊपर वाले पे गाड़ियां चल रही हैं अभी, लेकिन जेट प्लेन उतारे जाएंगे युद्ध की परिस्थिति में। ब्रह्मपुत्र नदी पर यह बना है, चार पॉइंट नौ चार किलोमीटर का। कितने किलोमीटर का? चार पॉइंट। क्लियर है? कौन अमेरिकन एस्ट्रोनॉट है? कौन एस्ट्रोनॉट है जी?
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे लंबी सुरंग अब जवाहर सुरंग नहीं है, नाशरी चिनानी सुरंग है, जिसे पटनी टॉप सुरंग श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी के नाम पर रखा गया जम्मू कश्मीर में। सबसे बड़ा नेशनल हाईवे टनल कौन सा है दोस्तों? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सब बहुत ऊंचाई पे बना है, जिसका नाम है रोहतांग टनल। और रोहतांग टनल जो है ये अटल जी के नाम पे रखा गया है। रोहतांग टनल का नाम अटल टनल रखा गया। अटल जी ने इसे भी बनवाना शुरू किया था। अटल जी पूरा एकदम मुस्तैद थे, चाइना के लिए एकदम मुस्तैद थे। तो ये हिमाचल प्रदेश में जो मनाली जगह है, हिमाचल प्रदेश में इस समय मनाली में कोई भी होटल का रूम खाली नहीं है, इतनी भीड़ है कोरोना के समय में। अब मोदी जी को दोष नहीं दे रहे हैं लोग कि होटल में रूम नहीं मिल रहा है। यही अब जब दो महीने बाद हॉस्पिटल में बेड नहीं मिलेगा तब ये लोग कहेंगे कि मोदी जी की गलती है। अब मोदी जी गलती क्या, डॉक्टर हर्षवर्धन को निकाले ही दिए मंत्रिमंडल से, इस्तीफा दे दिए डॉक्टर हर्षवर्धन जी। तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश के मनाली से ये जो है लद्दाख के लाहौल स्पीति को जोड़ रहा है, लद्दाख के लाहौल स्पीति को जोड़ रहा है दोस्तों। ये क्वेश्चन एग्जाम में मिलेगा आपको, ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेगा, इसे नोट कर लेना कि मनाली से लाहौल स्पीति को जोड़ रहा है अटल टनल। अटल टनल हिमाचल प्रदेश से लद्दाख में जा रहा है, ठीक है। युद्ध की परिस्थिति में ये लद्दाख पे कब्जा करना चाहता है, मैकमोहन लाइन नहीं मानता है जो भारत और चाइना को डिवाइड करती है, उसे नहीं मानता है चाइना। और दूसरा ये हिमाचल प्रदेश को जोड़ता है ये टनल, बहुत इंपॉर्टेंट, रोहतांग दर्रा बहुत इंपॉर्टेंट। भारत का सबसे बड़ा म्यूजियम भारत संग्रहालय कोलकाता में है। भारत का सबसे लंबा बांध, ये दुनिया का सबसे लंबा बांध भी है, हीराकुंड डैम जो उड़ीसा में है, महानदी पर। किस पर? महानदी पर। भारत का सबसे ऊंचा बांध दोस्तों टिहरी बांध है, हाईएस्ट डैम, ये भागीरथी नदी पर है। यही भागीरथी नदी गंगोत्री से निकलती है। और दोस्तों भागीरथी नदी आगे देवप्रयाग में जब अलकनंदा से मिलती है तो गंगा बन जाती है। भारत का सबसे बड़ा जिला कच्छ जिला है, सबसे पश्चिमी जिला भी कच्छ जिला ही है। ये यहाँ पे एक मरीन नेशनल पार्क है, सफेद रण है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? क्लियर है, बात समझ में आ रही है?
क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए इसके बाद बात करें दोस्तों सबसे लंबा एन एच, तो एन एच फोर्टी फोर है जो श्रीनगर से कन्याकुमारी तक है। ये पहले वाराणसी से कन्याकुमारी तक था, एन एच सेवन सबसे लंबा नेशनल हाईवे, अब एन एच फोर्टी फोर है जो श्रीनगर से कन्याकुमारी तक। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है, समझ गए, जो श्रीनगर से कन्याकुमारी तक है। ठीक है, क्लियर है, यहां तक क्लियर है। इसके बाद सबसे बड़ा चर्च सेंट कैथेड्रल चर्च है गोवा का। सबसे लंबा समुद्र तट है मरीन तट चेन्नई का। सबसे लंबा नदी द्वीप है रिवर आइलैंड है वो माजुली है। ये दुनिया का सबसे लंबा नदी द्वीप है, ब्रह्मपुत्र नदी पर है। ठीक है, क्लियर है, सबसे बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं दोस्तों और आज के एकदम करंट न्यूज पे चलते हैं, एकदम टॉप न्यूज पे चलते हैं, हॉट न्यूज पर चलते हैं कि आज का हॉट न्यूज क्या कह रहा है कि दोस्तों तैंतालीस लोगों ने जो है मंत्रिमंडल में शपथ ली, दस लोगों का प्रमोशन हुआ, तैंतीस नए लोग जुड़े हैं। अब किन लोगों को यहाँ पे आग वो कर दिया गया, क्या कहते हैं, बाहर का रास्ता दिखाया गया, यानी मंत्रिमंडल में जगह नहीं दी गई है। ये जो है यहाँ पे देखने लायक है। ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे ये कौन है, रविशंकर प्रसाद है। ये कौन है, सबसे बड़ा नाम यहाँ पे दोस्तों रविशंकर प्रसाद हैं, जो लॉ एंड जस्टिस मिनिस्टर थे, इलेक्ट्रॉनिक और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्टर भी थे। ओ टी टी प्लेटफॉर्म इनके अंडर में आता था, चाइना के ऐप इन्होंने जो है कि बैन किए थे, पोर्टल यही शुरू करते थे, है ना। ये जो अभी सोशल मीडिया के ग्रीवियंस ऑफिसर बनाने वाले नियम हो, चाहे ट्विटर विवाद हो दोस्तों, इसमें ये आजकल बहुत ज़्यादा थे, तो ये इनको मंत्रिमंडल से छुट्टी दे दी गई है। ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दूसरे नंबर पे सब बहुत बड़े फेस है प्रकाश जावड़ेकर। प्रकाश जावड़ेकर जी सूचना प्रसारण मंत्री थे, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर, पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मिनिस्टर थे, यानी environment forest and climate change minister थे। और दोस्तों ये साथ में जब शिवसेना विपक्ष में गई तो सावंत जी का मंत्रालय हैवी इंडस्ट्री और पब्लिक इंटरप्राइजेज, सार्वजनिक उद्यम और भारी उद्योग मंत्रालय भी इनके पास चला गया था। ये भी अब इन्होंने भी इस्तीफा दे दिया, इन्होंने भी इस्तीफा दे दिया। क्लियर है, बात समझ में आ रहा है? चलो बहुत बढ़िया।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पे डॉक्टर हर्षवर्धन जी, कोरोना की सेकेंड वेव कहीं ना कहीं आई, इंडिया का वेरिएंट पूरी दुनिया में हुआ फेमस, डेल्टा वेरिएंट, लोगों ने भारत आने से मना कर दिया, व्यापारिक नुकसान हुआ, जी एस टी कलेक्शन पहली बार बानवे हजार हुआ, यानी एक लाख करोड़ से कम का हो गया, जबकि एक लाख करोड़ से कम नहीं हो रहा था इधर कई महीनों से। तो दोस्तों कई तरीके से लोगों की जानें चली गई, बहुत बड़े बड़े लोगों की जानें चली गई और बहुत हर परिवार, हर समाज में के जाने पहचाने और जान पहचान के लोगों की मृत्यु हुई है, कई बच्चे अनाथ हो गए। तो दोस्तों minister of science and technology minister भी थे ये, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय यानी मौसम विभाग वाला भी, हेल्थ और फैमिली फैमिली वेलफेयर मिनिस्टर भी थे, इन्हें भी बाहर का रास्ता दिखाया गया है। अब कई लोग ये भी कह रहे हैं कि ये लोग इतने बड़े नाम है, इनको संगठन में जगह दी जाएगी, संगठन क्योंकि चुनाव आने वाला है, अब इनसे बोला जा रहा है कि आप लोग अपने अपने एरिया में संगठन में लगिए। रमेश पोखरियाल निशंक जी जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी उन्नीस सौ छियासी को बंद करके इन्होंने न्यू एजुकेशन पॉलिसी दो हज़ार बीस लॉन्च करी। एच आर डी मिनिस्टर पहले कहे जाते थे, मानव संसाधन विकास मंत्री, अब एजुकेशन मिनिस्टर कहे जाते हैं, ठीक है, क्लियर है। तो ये जो है हरिद्वार से चुन के आते थे दोस्तों डॉक्टर हर्षवर्धन, ये चांदनी चौक से चुन के आते थे, और प्रकाश जावड़ेकर जी महाराष्ट्र से राज्यसभा के सदस्य थे। रविशंकर प्रसाद जी शत्रुघ्न सिन्हा को हरा के पटना साहिब से चुन के आते थे। तो ये सभी लोग को टाटा बाय बाय खत्म हो गया है ना। अब इनकी जगह बहुत सारे नए लोगों को मंत्री, जैसे ज्योतिरादित्य सिंधिया को मिला, किरण रिजिजू का प्रमोशन हो गया है ना, आर के सिंह का प्रमोशन हो गया, बहुत सारे लोगों का प्रमोशन भी हो गया। डी वी सदानंद गौड़ा जी जो कि रसायन और उर्वरक मंत्री थे, केमिकल और फर्टिलाइजर मिनिस्टर थे, इनका भी जो है कि दोस्तों टाटा बाय बाय हुआ है। इसके बाद थावर चंद गहलोत जी जो कि सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट मिनिस्टर थे, यानी सामाजिक न्याय और न्याय अधिकारिता, इनको तो पहले ही राज्यपाल बना दिया गया, इस पहले ही इस्तीफा देके इनको कंपनसेट कर दिया गया, राज्यपाल बना दिया गया। बताइए इन्हें कहाँ राज का राज्यपाल बनाया गया, फटाफट से बताइएगा इन्हें कहाँ का राज्यपाल बनाया गया है, ठीक है। अंकित कुमार जी कह रहे सर न्यू कौन कौन है सर, उसकी भी लिस्ट बता दीजिएगा एक बार। बिल्कुल बता दूंगा, अभी पोर्टफोलियो डिसाइड हो जाने दो, अभी लिस्ट कोई फायदा नहीं है जब तक पोर्टफोलियो ना मिले उनको, कौन क्या मंत्री है तब तक ये लिस्ट याद करने का कोई नहीं। जो छोड़ दिए हैं उनका पोर्टफोलियो है हमारे पास, उसकी डिस्कस करेंगे। थावरचंद गहलोत किस राज्य के राज्यपाल बने हैं? सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्री थे। समझ रहे हैं आप मेरी बात, मैं क्या कहना चाह रहा हूं? मेहनत करो तो सार्थक मेहनत करो, निरर्थक मेहनत करने की जरूरत नहीं है। अभी जब पोर्टफोलियो नहीं है तो उन मंत्रियों का नाम रट के करोगे क्या दोस्तों? अन्य नाम में जैसे बाबुल सुप्रियो जी आसनसोल से आते थे, बहुत बड़े सिंगर हैं, इन्हें बंगाल की जीत का जो है कि चेहरा बनाया गया था, हार गए, इनको भी टाटा बाय बाय कर दिया गया, आसनसोल से चुन के आते। ऐसे बहुत सारे ये राज्य मंत्री थे, जैसे संजय धोत्रे साहब थे, रतन लाल कटारिया थे, प्रताप चंद सारंगी थे, उड़ीसा में दोस्तों झोपड़ी में रहते थे, उड़ीसा का फकीर मोदी कहा जाता था इनको, सुश्री दबश देवश्री चौधरी थी। ऐसे बहुत सारे बड़े बड़े नामों को इस बार मंत्रिमंडल में क्या मिला, जगह नहीं मिली। कर्नाटक से जो है यहाँ पे थावरचंद गहलोत राज्यपाल बन गए हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त, बहुत बढ़िया। चलिए अब दोस्तों आइए, अब हम लोग ये तो करंट बात हो गई, आज की बात हो गई, और एक StaticGK की बात है। अब अब थोड़ा सा हम लोग अपने सिक्स मंथ करंट अफेयर वाले मिशन पे भी चल पड़े तो अच्छा रहेगा। दोस्तों खेल गुलमर्ग में दूसरे Khelo India winter game national game की में किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने पदक तालिका में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है, ये आपको बताना है, ये आपको मेरे भाई बताना है। अब मैं आपको से अगर बात करूं तो खेलो इंडिया, खेलो इंडिया वाला जो गेम है, खेलो इंडिया वाला, ये इस बार पंचकुला में होगा, पंचकुला में होगा, हरियाणा में, ठीक है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम की बात की जाए, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम की बात की जाए तो दोस्तों ये खेल जो है जैन यूनिवर्सिटी में होगा बेंगलुरु में, जैन यूनिवर्सिटी में होगा बेंगलुरु में, ठीक है भाई। ज़्यादा से ज़्यादा पद, पदक हम ला पाए ओलंपिक में दो हज़ार चौबीस में पेरिस में और दो हज़ार अट्ठाईस में लॉस एंजलिस में, इसके लिए ये जो है व्यवस्था बनाई जा रही है। तो विंटर गेम जो है दोस्तों ये गुलमर्ग में पिछले बार भी खेला गया और इस बार भी जम्मू एंड कश्मीर के गुलमर्ग के बारामूला डिस्ट्रिक्ट के स्की रिजॉर्ट में ये खेला गया। और दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर ने ही इसमें टेबल में टॉप किया है, जम्मू एंड कश्मीर ने ही टॉप किया है, ठीक है, क्लियर है, समझ गए, बात समझ में आ रही है आपको, समझ गए? चलिए नीति आयोग द्वारा जनवरी दो हज़ार इक्कीस में एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की रैंकिंग की सूची में किस जिले का स्थान सबसे ऊपर है? किस जिले का स्थान सबसे ऊपर है? भारत के पहले स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर बनी है कर्णम मल्लेश्वरी, ये भी बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया। तो दोस्तों नीति आयोग द्वारा जो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की रैंकिंग है इसमें किस जिले का स्थान सबसे ऊपर है? तो बिल्कुल यहाँ पे नेवादा बिहार के जिले की जो है रैंकिंग सबसे ऊपर है, इस जिले का स्थान मेरे भाई सबसे ऊपर है, ठीक है। एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट किसे कहते हैं? तो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट उसे कहते हैं, प्लीज यार आप लोग यहाँ ध्यान भंग मत करो, ठीक है, प्लीज आप लोग यहाँ ध्यान भंग मत करो, ब्लॉक करो ये करो वो नहीं करूंगा मैं, किसी को भी ब्लॉक नहीं करूंगा। ठीक है, चलो एक मिनट, आप लोग पढ़ाई को डिस्टर्ब मत करिए, पढ़ाई में डिस्टर्ब न होइए प्लीज, आप लोग पढ़ाई में बिल्कुल डिस्टर्ब न होइए, ठीक है। बिल्कुल मंत्रिमंडल में जो चेंज हुए हैं रणदीप, मैं उस पर एक क्लास लूंगा, ठीक है। ऋषभ जैन तुम पंद्रह लोगों को लाए हो भाई, तुम तुम्हारी बात हम मान रहे हैं, अभी ब्लॉक करवा रहे हैं, लेकिन यार किसी को ब्लॉक करने का क्या मतलब। मैंने भी कमेंट नहीं देखा उसका कोई ऐसा आपत्तिजनक। दोस्तों देखो, अब छोड़ो, अपने पढ़ाई पे ध्यान दो, छोड़ो लोग क्या कहते हैं, दुनिया का सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। तुम इस चीज में परेशान हो कि मैं क्या कह रहा हूं, तुम इस चीज में परेशान हो कि वो क्या कह रहा है। तुम्हारा ध्यान पढ़ाई पे होना चाहिए। अर्जुन की तरह अपना लक्ष्य पे नजर रखो दोस्त, इधर उधर की चीजों पे नहीं। समझ रहे हो मेरी बात?
एक बार क्या हुआ, मीराबाई जो है दौड़ के जा रही थी, किशन जी की याद में दौड़ती हुई जा रही थी। रास्ते में जो है कोई मौलाना साहब थे, वो नमाज पढ़ रहे थे, उन उतना उनके चटाई पे से चढ़ के चली गई, पकड़ लिए वो, बोले कि मैं नमाज पढ़ रहा था, तुम मेरे चटाई पे से कैसे चली गई, तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है, तुम्हें चटाई पे से चली जाओगे तुम ऐसे जो है कि पागल वागल तो हो ही तुम। तो उसने एक ऐसी बात कही कि मैं तो अपने भगवान के लिए, अपने प्रभु के याद में इतनी लीन थी कि मुझे ना आप दिखाई दे रहे थे ना आपकी चटाई दिखाई दे रही थी, लेकिन आप कैसे पढ़ाई कर रहे थे, नमाज पढ़ रहे थे, सजदे में थे, अपने ऊपर वाले को याद कर रहे थे, तो आपको कैसे ये दिख गया कि मैं चटाई पे से गई। दोस्तों बहुत बड़ी बात है, अपने ध्यान को एकाग्र कीजिए, इन सब चीजों पे टेंशन मत लीजिए, ठीक है। मैं आपके लिए कह रहा हूं, ये सब आएंगे जाएंगे, इनका काम है, इनको पैसा दिया जाता है ये सब बोलने का कि जो भी ऐसा जो है करे, मतलब जो भी ज्वाइन करे वाईफाई स्टडी, उसको ऐसा बोलना है, उन लोग का मिशन होता है। तो वो सब समझो, गुंडा बदमाशों का चैनल है, समझो यार, उन लोगों का यही काम है, तुम इसके टेंशन ही मत लो, ये खुद ही शांत हो जाएंगे। आकांक्षात्मक जिले कौन से होते हैं दोस्तों? जो सबसे बॉटम के जिले होते हैं, सबसे पिछड़े जिले होते हैं, आदिवासी जिले होते हैं, पिछड़े वाले जिले होते हैं। इसमें शीर्ष स्थान हासिल किया है बिहार के नेवादा ने। यानी बॉटम वालों पे ध्यान दो, बॉटम वालों में जो सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस करा उसे अवार्ड दो, तभी तो बॉटम वाले फ्रंट पे आएंगे। क्लियर है? चलो तो दोस्तों यहाँ पे देखा जाए दूसरे स्थान पे किफिरे है नागालैंड का, अनमसाई है अरुणाचल प्रदेश का। एक सौ बारह एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट है जिसका वर्णन बजट में भी किया गया था, इसलिए इसे याद रखिएगा, ठीक है। तो शिक्षा में, स्वास्थ्य में, कृषि में, फाइनेंशियल इंक्लूजन में, स्किल डेवलपमेंट में, इंफ्रास्ट्रक्चर में, हर पैरामीटर पे नेवादा ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया। किस शहर को सरकार की ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स में वन मिलियन यानी दस लाख से अधिक आबादी वाले शहरों की कैटेगरी में सबसे अधिक रहने योग्य शहरों के रूप में स्थान दिया गया? सबसे अधिक रहने योग्य जो है शहरों के रूप में स्थान दिया गया। हाँ बिल्कुल, अब देखो ये ऋषभ ने अच्छी बात कही है, बिल्कुल। मेरा हुक्म बस यही है, हुक्म नहीं है विनती है कि अपने भविष्य पे ध्यान दो बेटा। शिमला जो है दोस्तों ये दस लाख से कम की आबादी में, वन मिलियन से कम की आबादी में, वन मिलियन के कम की आबादी में है ना।
शिमला जो है ईज ऑफ लिविंग में सबसे बढ़िया शहर है। Bangalore is the right answer. दस लाख से ऊपर की आबादी में बेंगलोर सबसे बेस्ट सिटी है, सबसे बेस्ट टेक सिटी भी है। हर चीज का अवार्ड इस समय बेंगलुरु को मिल रहा है। बेंगलुरु के केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट को दोस्तों वॉइस ऑफ कस्टमर अवार्ड भी मिला है। कर्नाटक की राजधानी है, कर्नाटक में बी एस येदियुरप्पा जी हैं और यहीं पर अभी हमारे सामाजिक और न्याय अधिकारिता मंत्री थावरचंद गहलोत जी राज्यपाल भी बन गए। ठीक है, राज्यपाल की लिस्ट मैंने सुबह पढ़ाई थी आप लोगों को, आज सुबह छह बजे बैंक लैडर वाले चैनल पे। कल मैं आप लोगों को ये जो जो मंत्री बने हैं इनकी भी पूरी लिस्ट पढ़ा दूंगा, कौन है, कहाँ से आया है, क्यों आया है, सब कुछ बता दूंगा। पहले पे दोस्तों बेंगलोर, फिर पुणे, फिर अहमदाबाद, फिर चेन्नई, फिर सूरत और फिर नवी मुंबई। ये भारत के टॉप सिक्स ऐसी सिटीज है जो रहने के लिए मस्त हैं। ठीक है, दस लाख है, एक लाख नहीं है काजल। दस लाख से कम वाले में शिमला है, भुवनेश्वर है, सिलवासा है, काकीनाडा है, सालेम है, वेल्लोर है, फिर गांधीनगर है, गुरुग्राम है, देवंगिरी है। तो ये सब दस लाख से कम वाले में ये टॉप पर है। ठीक है दोस्तों, केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के नगर पालिका प्रदर्शन सूचकांक दो हज़ार बीस में किस नगर महापालिका को पहला स्थान मिला? दोस्तों अनुराग ठाकुर राज्य मंत्री से कैबिनेट मंत्री आज हो गए। हरदीप सिंह पुरी जो कि शहर अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर हैं और सिविल एविएशन मिनिस्टर है, ये भी कैबिनेट मिनिस्टर हो गए। बिजली मंत्री आर के सिंह, वो भी कैबिनेट मिनिस्टर हो गए। किरण रिजिजू जो कि आयुष मंत्री हैं और खेल मंत्री हैं, वो भी राज्य मंत्री से अब कैबिनेट मिनिस्टर हो गए। तो बहुत सारे लोगों का प्रमोशन हुआ है, बहुत सारे लोगों का प्रमोशन हुआ है। ठीक है, क्लियर है, बिल्कुल सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया। ठीक है, अब मत करो कॉपी पेस्ट, सिलिकॉन वैली वाले ये थोड़ी सिखाते हैं, नया बनाओ। ठीक है, तो इंदौर दोस्तों यहाँ पे पहला स्थान मिला और इंदौर तो हर साल क्लीनेस्ट सिटी ऑफ इंडिया भी रहता है, है कि नहीं? तो इंदौर पहले नंबर पे, सूरत जो है दूसरे नंबर। अच्छा, अभी किस चीज में इंदौर और सूरत ने टाई किया है, यानी टाई हुआ है, वो स्मार्ट सिटी में हुआ है। याद है ना, अभी मैंने पढ़ाया था स्मार्ट सिटी में इंदौर और सूरत का टाई हो गया। यूपी उसमें राज्यों में टॉप पे था और चंडीगढ़ उसमें यूनियन टेरिटरी में टॉप पे था स्मार्ट सिटीज में। ठीक है, म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स दस लाख से अधिक की आबादी में इंदौर पहले पे, सूरत दूसरे पे, भोपाल तीसरे पे। और म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स में दोस्तों दस लाख से कम की आबादी में दिल्ली पहले पे, तिरुपति दूसरे पे और गांधीनगर तीसरे स्थान पे। ठीक है, क्लियर है। रोज क्लास चलती है अंकित, रोज क्लास चलती है। मैंने अपने थंबनेल पे लिखवा दिया इसीलिए कि रोज रात नौ बजे जुड़ना मत भूलिए। इसके बाद मेरे भाई अगला प्रश्न है कि टाटा मोटर्स ने हल्के वाणिज्यिक वाहनों के फिनेंस के लिए, फिनेंस को इंग्लिश हिंदी में वित्त पोषण कहते हैं, किस बैंक के साथ एक एम ओ यू पर हस्ताक्षर किए हैं? किसके साथ एम ओ यू पर हस्ताक्षर किए हैं?
तो दोस्तों टाटा मोटर्स, मार्क लिल टोसला इसके हेड भी बनाए गए हैं। टाटा ग्रुप के जो फाउंडर थे जमशेद जी टाटा, वो इस सदी के सबसे बड़े दानी, सबसे बड़े परोपकारी फिलैंथ्रोपिस्ट चुने गए हैं। बिल गेट्स दूसरे नंबर पे हैं। दोस्तों अगर बात करें टाटा मोटर्स और टाटा पावर मिलके भारत का सबसे बड़ा कार पोर्ट बना रहा है पुणे में। टाटा अपना मोबाइल का फैक्ट्री बना रहा है मेरे भाई, कहाँ पे बना रहा है? तमिलनाडु में बना रहा है, ठीक है, याद रहेगा। सदी का सबसे बेस्ट एंटरप्रेन्योर रतन टाटा को चुना गया था। भारत का सबसे बड़ा पॉलिटिकल डोनर भी जो है, राजनीतिक डोनर भी टाटा ही है। लेकिन सबसे बड़ा दान दानकर्ता इस समय कौन है? विप्रो के अजीम एच प्रेम जी, ठीक है, इस समय, सदी के नहीं, इस साल के। दोस्तों यहां पर हल्के वाणिज्यिक वाहनों के लिए इन्होंने टाई अप एस बी आई से किया है। एस बी आई की क्या बात की जाए दोस्तों, एस बी आई ने टाटा के टाइटन से भी टाई अप करके टाइटन पे बनाया था। टाटा की ही टाइटन वॉच वाली कंपनी है। इसने बी एस एन एल के साथ मिलकर भारत इंस्टा पे भी एस बी आई ने बनाया है। एस बी आई ने सौ करोड़ तक का लोन देने वाला आरोग्यम बिजनेस लोन भी शुरू किया है। जो लोग हेल्थ सेक्टर में कोई इंडस्ट्री ओपन करना चाहते हैं, कोई फैक्ट्री दवाई बनाने की, वैक्सीन बनाने की, ऑक्सीजन प्लांट की, पैथोलॉजी लैब्स की, हॉस्पिटल, सौ करोड़ तक का लोन, बिजनेस लोन मिलेगा। पांच लाख तक का लोन, छोटा लोन, पर्सनल लोन अगर किसी को चाहिए तो कवच नाम से एस बी आई देने के लिए कह रहा है, कवच नाम से कहने के लिए कह रहा है, ठीक है। सबसे बड़ा क्रिकेट का स्टेडियम नरेंद्र मोदी स्टेडियम साबरमती नदी किनारे अहमदाबाद में। दूसरा सबसे बड़ा जयपुर में बन रहा है, बिल्कुल अवधेश जी सही कह रहे हैं। दूसरा सबसे बड़ा कहाँ बन रहा है? जयपुर में बन रहा है, राजस्थान में भी बनने तो दो। यू I D A I के नए सी ई ओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? दोस्तों यू I D A I ही आधार कार्ड बनाती है। आधार कार्ड जो है, आधार कार्ड बारह डिजिट का होता है, ट्वेल्व डिजिट का। पैन कार्ड दस टेन डिजिट का होता है, ठीक है। तो U I D A I के अध्यक्ष कौन बने हैं मेरे भाई? तो वो बने हैं सौरभ गर्ग। कौन बने हैं? सौरभ गर्ग। विजय सांपला शायद एस टी आयोग के शायद अनुसूचित जनजाति के शायद हेड है विजय सांपला जी। दुष्यंत चौटाला जी हरियाणा के उप मुख्यमंत्री हैं, मनोहर लाल खट्टर मुख्यमंत्री हैं, ये डिप्टी चीफ मिनिस्टर। ये टेबल टेनिस फेडरेशन के भी हेड चुने गए। टेबल टेनिस जो कि जिसके प्लेयर को पैडलर कहते हैं, शरद कमल, मनिका बत्रा, ये भी ओलंपिक के लिए चुने गए। टेबल टेनिस में चाइना का राष्ट्रीय खेल टेबल टेनिस ही है। पूछता है आपके पड़ोसी देशों में तीरंदाजी किसका राष्ट्रीय खेल है, बुजकशी किसका राष्ट्रीय खेल है, तो पूछता है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों बात करें कि थोड़े से अपॉइंटमेंट्स की, तो सिडबी के हेड जो है वो है एस रमन साहब। कौन है? एस रमन साहब इसके हेड बन गए हैं। एस रमन से एक एन वी रमन्ना भी याद आना है, जो अड़तालीसवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है हमारे देश के, N N V Ramana, N V Ramana.
ठीक है। इसके बाद बात करें दोस्तों SIDBI small industries development bank of India, Lucknow में इसका हेडक्वार्टर है। दो अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे को इसकी स्थापना हुई थी। एम एस एम ई सेक्टर को यही लोन प्रोवाइड करता है। बात करें सेबी की दोस्तों, बारह अप्रैल को इसकी स्थापना हुई थी। उन्नीस सौ अट्ठासी में इसकी स्थापना हुई थी, लेकिन उन्नीस सौ बानवे में इसको एक्ट बना करके इसको संवैधानिक अधिकार दिया गया। Security exchange board of India share market को, कैपिटल मार्केट को रेगुलेट करता ही है, कंपनियों के लिए नियम बनाता ही है। साथ में अब ये गोल्ड और कमोडिटी मार्केट को भी रेगुलेट करेगा। कमोडिटी मार्केट को करना कर चुका है, गोल्ड के लिए इस बार बजट में कहा गया है। नाबार्ड की बात की जाए दोस्तों, अगर इसकी बात करें तो इसका जो मुंबई में हेडक्वार्टर है। अगर नाबार्ड की बात की जाए, गोविंद राजुलू चिंताला, बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को इसकी स्थापना हुई थी और मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। अगर दोस्तों यहाँ इसरो की बात की जाए, पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को आई थी। इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है, बेंगलुरु में। इसरो के पहले हेड विक्रम साराभाई थे। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष विज्ञान के जनक कहे जाते हैं, स्पेस साइंस के जनक विक्रम साराभाई। जो चंद्रयान टू का लैंडर खोया था विक्रम, उस उनका नाम विक्रम साराभाई पर रखा गया था। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर तिरुवनंतपुरम में है, केरल में। दूसरे अध्यक्ष थे डॉक्टर सतीश धवन। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्पेस सेंटर जहां रॉकेट सैटेलाइट लॉन्च किए जाते हैं, वो श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा, बहुत बढ़िया। इसके बाद दोस्तों बात करें तो F C I food corporation of India के हेड कौन बने हैं? फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के हेड कौन बने हैं दोस्तों? तो फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के हेड बने हैं आतिश चंद्रा। कौन बने हैं? आतिश चंद्रा बने। अनीशा महिंद्रा एंड महिंद्रा के हेड बने हैं, है ना। कौशल्या शंकर को इंटरनेशनल कौशल्या शंकर को इंटरनेशनल करेज ऑफ वीमेन का अवार्ड मिला था। नौरीन हसन फेडरल रिजर्व की हेड बनी है। एम ए गणपति दोस्तों ये एन एस जी के शायद हेड बने हैं ना, एन एस जी के हेड है, है ना, एन एस जी के ही हेड है ना, बताओ बोलो। फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया चौदह जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर है मेरे भाई नई दिल्ली में। कहाँ है? फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। दोस्तों एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का पहला सोलर पावर से चलने वाला एयरपोर्ट पुडुचेरी है, जहां से किरण बेदी ने रिजाइन दिया, जो लेफ्टिनेंट गवर्नर थी। दोस्तों अगर भारत का पहला देखा जाए सौर ऊर्जा से चलने वाला एयरपोर्ट तो वो केरल का कोचीन एयरपोर्ट है, जिसे यूनाइटेड नेशन ने Champion of the earth award भी दिया था। यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर नैरोबी केन्या में है। यूनाइटेड नेशन का न्यूयॉर्क में है, लेकिन इन्वायरमेंट वाला जो भी है वो इन्वायरमेंट प्रोग्राम वाला हेडक्वार्टर नैरोबी केन्या में है। लेकिन उसकी एक न्यूयॉर्क में भी शाखा है जिसकी हेड लीगिया नोरोन्हा को बनाया गया। तो दोस्तों जी आर चंताला जो है आपके नाबार्ड के हेड है, जी पी सामंत जो है ये चीफ स्टैटिस्टिशियन ऑफ इंडिया है आपके, ठीक है। तो यहाँ पे एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के हेड कौन बन गए? संजीव कुमार बन गए। कौन बन गए मेरे भाई? संजीव कुमार बन गए, ठीक है। चलो, तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की बात करें तो नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है और एक अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को इसकी स्थापना हुई थी। नहीं, कोची का नया नाम कोची है अंकित, ठीक है, उसको चाइना मत समझ लेना, केरल में ही है। किस देश के साथ भारत ने हाल ही में पहली बार पहली बार है संयुक्त नौसेना अभ्यास कर रही है, नेवी एक्सरसाइज पहली बार कर रही है, पहले कभी नहीं हुआ। तो उस देश का नाम है मेडागास्कर। मेडागास्कर अभी हम लोग का बड़ा मित्र देश है। हमने जब दोस्तों ऑपरेशन संजीवनी चलाई थी, सॉरी मिशन सागर चलाया था, मिशन सागर, मिशन सागर में हिंद महासागर के पांच देशों को, आइलैंड नेशंस को हमने मदद भेजी थी। कोरोना का जब पीक था पिछले साल, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन मेडिसिन और खाने पीने की चीजें सब हमने भेजी थी। तो मेडागास्कर भेजी थी, मालदीव भेजी थी, मॉरिशस भेजी थी, सेशल्स भेजी थी और कॉमरोस में भेजी थी। इन पांच जगहों पे भेजी थी, इन फाइव हिंद महासागर के आइलैंड नेशन पे भेजी थी। सागर का फुल फॉर्म है security and growth for all in the region. ये दो हज़ार पंद्रह में मोदी जी ने अपने अड़ोस पड़ोस के देशों में की यूनिटी बनाने के लिए, उनकी मदद करने के लिए दुख के समय में ये लाया था। मिशन सागर वन में ये पांच हिंद महासागर वाले नेशन थे। मिशन सागर टू में दोस्तों सूडान, साउथ सूडान और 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 सूडान, साउथ सूडान और कौन कौन सा देश था, देखो मुझे नाम ही नहीं याद आ रहा। मिशन सागर टू में चार अफ्रीकन नेशन में दोस्तों हमने मदद भेजी थी। एक तो इथियोपिया था, इरिट्रिया था, कौन था रसोड़े में कौन था, देखो नाम ही नहीं याद आ रहा, दिमाग से स्लिप हो रहा है। सूडान, साउथ सूडान, दिमाग से स्लिप हो रहा है। दोस्तों मिशन सागर थ्री की बात की जाए तो मिशन सागर थ्री वियतनाम में I N S Kiltan गया था, वियतनाम में I N S Kiltan गया था, इसने मदद की थी, ठीक है।
ठीक है, चलिए अब इसके बाद दोस्तों मेडागास्कर, ठीक है, क्लियर है। एंटानोरिवो और अरियरी यहाँ की करेंसी है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अच्छा राशि थी, अनुराग कफालतिया को ये भी पता है कि राशि थी, गोपी बहू नहीं हो सकती है क्या? I N S Shardul और मालागासी नेवी के जहाज एम एन एस टोजुना ने चौबीस मार्च को अंटशिराना मेगास्कर में एक पैसेज एक्सरसाइज किया है। ठीक है दोस्तों, जन औषधि दिवस या जेनेरिक मेडिसिन दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? दोस्तों जन औषधि केंद्र खोले गए, प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र भी खोले गए। ठीक है, प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र। जेनेरिक दवाएं किसे कहते हैं? जो तुम सौ रुपए का डॉक्टर का कमीशन वाला पत्ता खा रहे हो वो दस रुपए में पत्ता मिल सकता है अगर जेनेरिक दवाओं पे चले जाओ। उसमें न तो डॉक्टर का कमीशन होता है न तो ब्रांड का नेम होता है, सरकारी रेट पे दवाई मिल जाती है। जन औषधि केंद्र अगर आप अपने आसपास खोजना चाहते हैं तो सुगम ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, आपके आसपास ऐसे जन औषधि केंद्र बहुत सारे हैं। पचहत्तर सौ पूरे देश भर में जन औषधि केंद्र है और पचहत्तर सौ में जन औषधि मेडिकल स्टोर की शुरुआत भी मोदी जी ने की थी। सात मार्च को दोस्तों यहाँ पर सात मार्च को जन औषधि दिवस मनाया गया। सूडान, साउथ सूडान, जिबूती और इरिट्रिया। बिल्कुल जिबूती का नाम नहीं याद आ रहा था, देखो तीन नाम याद आ गए थे मुझे, देख रहे हो मेरा याददाश्त कितना तेज है। मार्च की ये न्यूज है। सूडान, साउथ सूडान, इरिट्रिया और जिबूती। जिबूती की स्पेलिंग जो है डी से शुरू होती है, इसीलिए नहीं याद आ रहा था मुझे, है ना। जिबूती, जिबूती और इरिट्रिया, तो देखो तीन तो मैंने लिखे थे पहले से। जिबूती तुम लोग ने मदद कर दी मेरी, तुम लोग हो तो मुझे क्या गम है, जहां मैं फंसता हूं वहां तुम लोग खुद ही बता देते हो सर ये है, है कि नहीं। और लोग झूठे ही मुझे GOOGL SIR कहते हैं, बताते तो तुम लोग हो, मैं तुम लोग का जो है बता देता हूं कि देखो जिबूती था, है कि नहीं। तो दोस्तों प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने सात मार्च को, अच्छा एक मार्च से सात मार्च तक इन्होंने पूरा वीक भी चलाया था इसका पूरा, और उसका नाम भी रखा था क्या, सेवा भी रोजगार भी, सेवा भी और रोजगार भी। हाँ, जेनरिक दवा में सत्यमेव जयते पर आमिर खान का वीडियो था, वो वीडियो मैंने टेलीग्राम पे डाला भी था उस समय, है ना, ठीक है दोस्तों। अप्रैल और सितंबर के दौरान आठ पॉइंट तीन ज़ीरो बिलियन डॉलर के साथ भारत में एफ डी आई प्रत्यक्ष विदेशी निवेश का सबसे बड़ा स्रोत बनकर कौन सा देश उभरा है? सबसे बड़ा जो है एफ डी आई दोस्तों, जब विदेशी प्रत्यक्ष निवेश यानी विदेश से जब कोई कंपनी या विदेशी व्यक्ति बिजनेस स्टार्ट करने के लिए अपनी हिस्सेदारी यहाँ पे लेता है, यहाँ पे बिजनेस स्टार्ट करता है, तो डॉलर लेके आता है, तो उससे हमारे देश का विदेशी मुद्रा भंडार भी भर जाता है। सबसे ज़्यादा एफ डी आई पहले मॉरिशस से आता था, लेकिन मॉरिशस रूट पे हमने बैन कर दिया, क्योंकि मॉरिशस रूट के थ्रू होता क्या था कि विदेशों में जो स्विस बैंक में काला धन है, वो काला धन कैसे वापस इंडस्ट्रियलिस्ट लाते थे, नेता लाते थे, समझिएगा। पहले स्विट्जरलैंड से वो लाते थे मॉरिशस, मॉरिशस में कंपनी रजिस्टर्ड करते थे और फिर उस कंपनी का उस अपनी कंपनी में इन्वेस्टमेंट दिखा करके वो विदेशी फॉरेन क्या कहते हैं ब्लैक मनी वापस ले आते थे। इसे कहते थे राउंड ट्रिपिंग। तो ये जो काला धन घुमा फिरा के जो ले आते थे, इसको बंद करने के लिए मॉरिशस रूट से पैसा लेना और रजिस्ट्रेशन कर एफ डी आई लेना भारत सरकार ने बंद कर दिया। दूसरी वजह भी थी कि चाइना भी मॉरिशस में रजिस्टर्ड करा करके भारत में निवेश कर रहा था, क्योंकि चाइनीज कंपनियों के लिए रिस्ट्रिक्शन है, मॉरिशस की कंपनियों के लिए नहीं है। तो दोस्तों ये राउंड ट्रिपिंग और चाइना के इन्वेस्टमेंट की वजह से हमने मॉरिशस रूट को बंद कर दिया, वरना मॉरिशस से सबसे ज़्यादा एफ डी आई आता था। पता क्या चल रहा है, वो हमारे भारतीयों का ब्लैक मनी है। इसीलिए तो छः हजार जो है करोड़ का, छः हजार करोड़ का करीब करीब काला धन जो विदेशों में था, छः हजार लाख करोड़, अब बीस हजार के करीब हो गया है, बढ़ गया है मॉरिशस रूट बंद होने से। ठीक है, सबसे नंबर वन पे यू के ही काला धन के मामले में है स्विट्जरलैंड में। सबसे बड़ा स्रोत हमारा सिंगापुर है। सबसे बड़ा स्रोत कौन सा है एफ डी आई का? सिंगापुर है। क्लियर है। सबसे ज्यादा हथियार रशिया से आता है। Very good very good. Singapore दोस्तों आ, का चांगी एयरपोर्ट बेस्ट एयरपोर्ट है दुनिया का। यहाँ का डेवलपमेंट बैंक ऑफ सिंगापुर दुनिया का भी बेस्ट बैंक है और भारत का भी बेस्ट बैंक है। भारत में भी तो है, लक्ष्मी विलास बैंक का उसने अधिग्रहण किया है, डी बी एस इंडिया। सिंगापुर में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की मीटिंग हुई थी दोस्तों। सिंगापुर बेस्ट स्मार्ट सिटी में भी दुनिया के आता है। दोस्तों तस्लीमा संघर्ष और साहित्य नामक पुस्तक के लिए बिहारी पुरस्कार दो हज़ार बीस किसे दिया गया? दोस्तों अगर बात करें कि तस्लीमा नसरीन जो कि लज्जा नामक एक पुस्तक लिखी थी, जिसकी वजह से हिंदू मुस्लिम दंगे पर, जिसमें उन्होंने वहां के हिंदू महिलाओं की व्यथा बताई थी दंगे के दौरान, जिसकी वजह से मौलवी मौलानाओं ने इनके खिलाफ फतवा जारी किया, ये भारत आके रहने लगी। इनके संघर्ष और साहित्य पर एक पुस्तक लिखी मोहन कृष्ण बोहरा जी ने, इन्हें बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ढाई लाख रुपए इसमें मिलते हैं। के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है। के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है। ठीक है, और के के बिरला फाउंडेशन नाइनटीन नाइंटी वन से ये अवार्ड दे रही है। एक बिहारी सम्मान दे रही है, एक दोस्तों व्यास सम्मान देती है, व्यास सम्मान देती है। व्यास सम्मान में चार लाख रुपए का अवार्ड दिया जाता है। व्यास सम्मान भी के के बिरला फाउंडेशन द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे से दिया जा रहा है। ये शरद पगारे को मिला है, शरद पगारे, शरद पगारे जी को मिला है।
पाटलिपुत्र की साम्राज्ञी बुक के लिए। सम्राट अशोक की माता ब्राह्मण की लड़की धर्मा कैसे बिंदुसार के प्रेम में पड़ती है, शादी करती है और फिर उनका बेटा कैसे सम्राट बनता है, इस पूरे संघर्ष की कहानी है। वरना मौर्य साम्राज्य में ब्राह्मण की बेटी की क्या दशा होगी आप जान सकते हैं। दोस्तों इसके बाद जो के के बिरला फाउंडेशन द्वारा अवार्ड दिया जाता है सरस्वती सम्मान, जिसमें पंद्रह लाख रुपए दिए जाते हैं। सरस्वती सम्मान इस बार का किसे मिला? शरण लिम्बाड़े जी को मिला है। और ये उनकी किस पुस्तक के लिए मिला है? तो उन्हें मिला है उनकी पुस्तक सनातन के लिए, मराठी उपन्यास है मेरे हिसाब से, सनातन के लिए पंद्रह लाख रुपए का इनाम मिला है। पंद्रह लाख रुपए पुरस्कार राशि है इसकी। ये सबसे सर्वोच्च सम्मान है के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? हाँ। वैसे दुनिया का सबसे बेस्ट पुरस्कार बुकर प्राइज है, जो इस बार किसे मिला है? डेविड डायोप को। डेविड डायोप को बुकर प्राइज मिला है, डेविड डायोप को, जिन्होंने बुक लिखा है in the night all blood is black, रात में सभी खून काला होता है। In the night all blood is black, मैं ट्रांसलेशन करके बता रहा हूं, हिंदी में बुक का नाम नहीं है। डेविड डायोप को बुकर प्राइज इस बार का मिला है। ठीक है, बुकर प्राइज हमारे यहाँ से पांच लोगों को मिल चुका है। उसे हम लोग किस ट्रिक से याद रखते हैं? ट्रिक क्या है याद रखने की? बीस आका। ये बुक मुझे याद नहीं रहता, फिर भी मैं बताने की कोशिश करता हूँ। B S Naipaul in a free state के लिए, सलमान रुश्दी मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए, Arundhati Roy God of small thing के लिए, Kiran Desai inheritance of loss के लिए, अरविंद अडिगा व्हाइट टाइगर के लिए। अब ये जो लास्ट दो वाले ये कंफर्म करना, इसमें बड़ा कंफ्यूज हो जाता हूँ। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है दोस्तों? सेरा वीक वैश्विक ऊर्जा और पर्यावरण नेतृत्व पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? नरेंद्र मोदी जी को सम्मानित किया गया था। सेरा वीक क्या है दोस्तों? Cambridge energy research associate week है। Cambridge energy research associate week, CERAWeek, ये फुल फॉर्म है इसका। ठीक है, क्लियर है दोस्तों? नासा का जो मार्स रोवर है उसका नाम क्या है, जिसने पहले टेस्ट ड्राइव में इक्कीस फीट की यात्रा की है? क्या की है? इक्कीस फीट की यात्रा की है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है दोस्तों? यहाँ पे अगर मार्स मिशन की बात की जाए तो स्वाति मोहन ने इसे हेड किया था, नासा के स्वाति मोहन, ठीक है। अब दोस्तों इस मिशन का नाम क्या था? परसिवरेंस। क्या नाम है? परसिवरेंस, परसिवरेंस नाम है। दोस्तों अगर बात की जाए कि इन्होंने जो रोवर, रोवर क्या होता है, जो कि वहां पे एक गाड़ी की तरह होता है, लैंडर में से निकलता है और वो रिसर्च करता है पूरा उस ग्रह पे घूम घूम के, कहीं खुदाई करेगा, कहीं इमेज लेगा, कहीं ये सारे गैस चेक करेगा, ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर में क्या है, हर तरीके की चीजें होती है उसमें। तो उसका नाम इन्होंने क्या रखा है दोस्तों? इंजीन्यूटी रखा है। आ, एक मिनट, इंजीन्यूटी तो हेलीकॉप्टर का नाम था ना, क्यूरियोसिटी रोवर का नाम है ना, क्यूरियोसिटी, क्यूरियोसिटी ना रोवर का नाम है। इंजीन्यूटी तो हेलीकॉप्टर का नाम है जिसने वहां पे उड़ान भरी और पृथ्वी पर पृथ्वी वासियों के द्वारा किसी दूसरे ग्रह पे उड़ान पहली बार उड़ने का रिकॉर्ड बनाया। मेरे हिसाब से यहाँ पे क्यूरियोसिटी होगा। इंजीन्यूटी तो हेलीकॉप्टर था, रोवर का नाम क्यूरियोसिटी है मेरे हिसाब से, जो कि यहाँ ऑप्शन में नहीं लिखा है, कहीं मिस्टेक हो गई है। परसिवरेंस तो इस मिशन का नाम है, कहीं ना कहीं कुछ गलती हुई है। एक बार एक बार आप लोग चेक करिएगा, क्यूरियोसिटी तो नहीं है इस रोवर का नाम, इस रोवर का नाम क्यूरियोसिटी तो नहीं है, इंजीन्यूटी तो हेलीकॉप्टर का नाम है। क्लियर है? क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए इसके बाद दोस्तों बात करें निम्नलिखित में से किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने बिजनेस किस्त सुरक्षा कवर शुरू किया है। बिजनेस की सुरक्षा कवर दोस्तों किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने शुरू किया? जनरल इंश्योरेंस कंपनी किसे कहते हैं, फटाफट से तो ये बताइए पहले। जनरल इंश्योरेंस कंपनी जो कि बाइक का, कार का, इन सब का इंश्योरेंस करती है उसे कहते हैं। बिल्कुल, मतलब मैं सही था, क्यूरियोसिटी ही रोवर का नाम है, ठीक है। वहां पे ऑप्शन करेक्ट कर लेना। मैं इसका जो है पीडीएफ आप लोग को दे भी दूंगा टेलीग्राम पे, ठीक है। तो जनरल इंश्योरेंस कंपनी जो नॉन लाइफ इंश्योरेंस है, तो बिजनेस किस्त सुरक्षा यानी किसी भी बिजनेसमैन का अगर लॉकडाउन की वजह से किस्त गड़बड़ हो जाता है तो वो इंश्योर्ड हो जाएगा। ये शुरू किया है H D F C Ergo general insurance company ने, ठीक है। H D F C Ergo general insurance ही रुपे कार्ड वाला इंश्योरेंस कर रही थी, जो आपको याद होगा जनधन योजना में जो एक लाख रुपए का इंश्योरेंस था, जो दो लाख का हो गया बाद में आगे चल के, वो H D F C Ergo ने ही शुरू किया था। आई सी सी लुम्बार्ड की बात करें तो इसने भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस को क्या किया है दोस्तों, भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस को इसने क्या किया है, एक्वायर किया है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है?
राम राम भैया, राम राम। ठीक है, चलिए तो दोस्तों ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है जिसे आप लोग को ऑफलाइन होने के बाद कमेंट करना है। ऑफलाइन होने के बाद यानी बाद में जो नीचे कमेंट आएगा, लाइव चैट में मत करना वरना गायब हो जाएगा। तो मैं वहां से स्क्रीनशॉट लूंगा और कल के विजेताओं के नाम घोषित करूंगा। ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है। नौ मार्च को पीएम मोदी द्वारा उद्घाटन किया गया मैत्री सेतु भारत और किसके बीच में एक ब्रिज है। दोस्तों मैत्री बांध, फ्रेंडशिप डैम, ये भारत ने अफगानिस्तान में बनाया था। अभी सातूत डैम बना रहा है अफगानिस्तान में। अफगानिस्तान में वो संसद भी बना के दिया अफगानिस्तान को। मैत्री सेतु किसके बीच है दोस्तों, ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है। तो I hope कि आपको यहाँ पे बात समझ में आ रही होगी। ठीक है, तो आज का सेशन दोस्तों ऐसे पता ही नहीं चलता कब टाइम बीत जाता है और आप लोग इतने ताबड़तोड़ तरीके से जुड़े रहते हो। तो आज का सेशन यहीं पे रखते हैं। अगर आप अगर और लंबा सेशन चाहते हैं बताइए तो मैं और पढ़ा दूँ, कोई दिक्कत नहीं है। मार्केट कैपिटलाइजेशन में H D F C third position पे, बिल्कुल सही जवाब है आपका। पहले पे रिलायंस इंडस्ट्रीज है, दूसरे पे कौन है, टी सी एस है, और तीसरे पे कौन है, एच डी एफ सी है। बिल्कुल बिल्कुल। तो क्या चाहते हो, मैं और पढ़ाऊं कि बस, और पढ़ाऊं या बस? मैं इंतजार कर रहा हूं आप लोग के कमेंट का, आप लोग जैसा बताओ वैसा मैं कर दूं। ये जो six month current affair with static G K है, ये जनरल अवेयरनेस का शो छोड़ना नहीं है आप लोगों को। सिलेक्शन यहीं से होना है दोस्तों, क्योंकि मैं जो लिख के लाता हूँ वो तो आता है, जो मैं मुंह से बताता हूँ वो डेफिनेटली आता है, और ये बात कान में गूंजती है जब आप एग्जाम देने जाते हो। हाँ, क्यों नहीं कि दशरथ हुआ था, क्योंकि तुमने लाइव चैट में दिया था। कमेंट में देना है, लाइव चैट तो ये चल रहा है, कमेंट नीचे होता है, कमेंट में देना है। वो लाइव चैट के समय नहीं आता, बाद में आता है वो कमेंट वाला ऑप्शन। ठीक है सर पढ़ाओ, यहाँ पे कह रहे पढ़ाओ। चलो तो दोस्तों नौ मार्च को बांग्लादेश में ये जो है ये पुल की शुरुआत हुई थी नौ मार्च को पीएम मोदी के द्वारा। और मेरे भाई छब्बीस मार्च को उन्नीस सौ इकहत्तर को ये अपनी आज़ादी का दिन मनाते हैं। छब्बीस मार्च को उन्नीस सौ इकहत्तर को ये आज़ाद हुए थे। दो हज़ार इक्कीस में इसका पचास साल पूरा हुआ। बांग्लादेश ढाका टका। तो मैत्री सेतु दोस्तों भारत और बांग्लादेश के बीच में शुरू हुई है। शेख हसीना यहाँ की जो है प्रधानमंत्री हैं। इनके पिताजी जो शेख मुजीबुर रहमान थे, उन्हें गांधी पीस प्राइज दो हज़ार उन्नीस से नवाजा गया है। बंगबंधु जिन्हें कहा जाता है। मैत्री सेतु एक ऐसा पुल है जो फेनी नदी पर बनाया गया, फेनी नदी पर बनाया गया है, फेनी नदी पर बनाया गया। Thank you भैया, thank you so much.
दोस्तों फेनी नदी त्रिपुरा और बांग्लादेश राज्य में भारतीय सीमा के बीच बहती है। ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। तो फेनी नदी त्रिपुरा और बांग्लादेश राज्य में भारतीय सीमा के बीच बहती है। क्लियर है, चलिए बहुत बढ़िया। इसके बाद आगे बढ़ते दोस्तों, किस कंपनी ने women will web platform launch किया है? Women will web platform Google ने लॉन्च किया है। गूगल ने दोस्तों एक बहुत बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा फर्मीना नाम से फर्मीना नाम से सी ऑप्टिकल फाइबर केबल भी बिछाया है, जो कि नॉर्थ अमेरिका से साउथ अमेरिका महाद्वीप तक जा रहा है, जिसमें तीन देश भी हैं, अर्जेंटीना, मैक्सिको और एक देश और है, उरुग्वे शायद। गूगल की बात करें दोस्तों तो गूगल की मदर कंपनी है अल्फाबेट। अल्फाबेट और सुंदर पिचाई दोनों के हेड हैं। ठीक है, और माउंटेन व्यू में इस, इन दोनों का हेडक्वार्टर भी है। माउंटेन व्यू में इन दोनों का हेडक्वार्टर है। माउंटेन व्यू कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया से कमला दीदी जो है, ये जो है आपकी अमेरिका की सांसद हैं, जो कि अमेरिका की उपराष्ट्रपति भी बनी है कमला बुआ। ठीक है, क्लियर है। गूगल क्लाउड ने जियो के साथ टाई अप किया है फाइव जी के लिए, बिल्कुल सही। चार सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे को इसकी स्थापना हुई थी। लैरी पेज और सर्जी ब्रिन इसके फाउंडर है। लैरी पेज और सर्जी ब्रिन इसके फाउंडर है। ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर बिल गेट्स और वो हैं पॉल एलन। क्लियर है, बात समझ में आ रही है। गूगल ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? आठ मार्च को। ठीक है, एक नया web platform women will launch किया है। यह मंच भारत में वन मिलियन ग्रामीण महिलाओं को अपना समर्थन प्रदान करेगा ताकि वे त्वरित कार्यक्रमों, व्यावसायिक ट्यूटोरियल और मेंटरशिप की मदद से उद्यमी बन सकें। रोशन लाल कह रहे हैं हैप्पी बर्थडे सर। ए भगवान, मेरा बर्थडे कहाँ है भाई? कुछ भी चला दोगे क्या? कुछ भी। मेरा बर्थडे भाई साहब बारह अप्रैल को आता है, रियल वाला। सर्टिफिकेट वाला पच्चीस मई को है। आठ मार्च को मेरी बेटी का बर्थडे है, वीमेंस डे के दिन। तो मेरा बर्थडे आज तो है नहीं। सब ऐसे ऐसे जो है कि खलीफा आते हैं ना यहाँ पे सेशन में, देख के जो है दिमाग खराब हो जाता है। कुछ भी। धर्मेंद्र जी बन गए, पीयूष गोयल टेक्सटाइल मिनिस्टर बन गए। लग रहा है कि पोर्टफोलियो डिस्कस होने लगा है, पोर्टफोलियो बनने लगा है। कल सुबह जम के पोर्टफोलियो पढ़ेंगे बैंक लैडर पे, बैंक लैडर चैनल पे दोस्तों पोर्टफोलियो पढ़ेंगे, ठीक है। बैंक लैडर चैनल पे पोर्टफोलियो पढ़ेंगे कल सुबह छः बजे वाले करंट अफेयर शो में, तो इसे जरूर देखिए। रोज सुबह छः बजे मैं daily current affair static G K के साथ पढ़ाता हूँ, ठीक है। अब आज का ये आपका होमवर्क क्वेश्चन बन जा रहा है। बात करें बांग्लादेश की दोस्तों, तो उन्नीस दिसंबर को करीब हम लोगों ने, उन्नीस दिसंबर था कि सोलह दिसंबर, कौन सा दिसंबर था, सोलह दिसंबर था जब हमने बांग्लादेश को आज़ाद कराया था उन्नीस सौ इकहत्तर में, और तिरानवे हजार पाकिस्तानी सैनिकों को सरेंडर कराने का ये वर्ल्ड रिकॉर्ड भारत के नाम पे। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में तो पूरी दुनिया लगी थी, लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के अलावा अगर उसके बाद के समय में देखा जाए तो तिरानवे हज़ार सैनिक कहीं पे सरेंडर कर रहे हैं, लिटरली हथियार डाल रहे हैं। यूट्यूब पे देखो, Pakistani army surrender in nineteen seventy one, और उनका जनरल जो है आत्मसमर्पण कर रहा है कि हमें बख्श दो, हमें जाने दो। इतनी बड़ी फौज जो कि पलट दे युद्ध को, इतने डरपोक होते हैं ये सब पाकिस्तानी। सबसे पहले जो है अपना बंकर छोड़ के भागते हैं जब भारतीय घुसते हैं तो, तो ये सब बहुत डरपोक होते हैं। तो भाई साहब ये रिकॉर्ड बनाया था। तो हमने बांग्लादेश का नाम था पहले पूर्वी पाकिस्तान, हमने उसे पाकिस्तान बनाया, तो अरे बांग्लादेश बनाया। अमार सोनार बंगला, रविन्द्रनाथ टैगोर जी का राष्ट्रगान, मतलब लिखी हुई कविता वहाँ के राष्ट्रगान बन गई। रविन्द्रनाथ टैगोर जी का जनगण मन हमारे यहाँ का राष्ट्रगान। तो दोस्तों बांग्लादेश इसीलिए तो इस एहसान को मानता है, इस एहसान को मानता है, है कि नहीं? वरना इधर से भी दुश्मनी झेल रहे होते हम, इधर भी पाकिस्तान उधर भी पाकिस्तान, दोनों तरफ से घेर के तो हमें खत्म ही कर देता वो। बात समझ में आ रही है? चलो तो आज के लिए दोस्तों यहीं रखते हैं, ज्यादा मत पढ़ो। सोलह दिसंबर को इसीलिए हम लोग विजय दिवस मनाते हैं। और इसके नायक कौन है? भारत के पहले field marshal Sam Manekshaw. Static G K का ये क्वेश्चन, फर्स्ट फील्ड मार्शल, क्योंकि फील्ड मार्शल कभी रिटायर नहीं होता, वो थे सैम मानेकशॉ। फील्ड मार्शल उन्हें इसीलिए बनाया गया था क्योंकि वो आर्मी से रिटायर हो रहे थे, तो <laughs> सरकार ने सोचा इन्हें फील्ड मार्शल बना दो। फील्ड मार्शल कभी रिटायर नहीं होता, तो फील्ड मार्शल भारत के पहले सैम मानेकशॉ। इंदिरा गांधी जी की जो है डिसीजन लेने की क्षमता, दबाव झेलने की क्षमता, Indira Gandhi ji iron lady of India, उनको पूरा क्रेडिट जाता है। तो दोस्तों ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, इसका आप लोग कल जवाब देंगे। और कल हम लोग यहीं ठीक नौ बजे रोज मुलाकात होगी दोस्तों, रोज रात नौ बजे। Thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, मस्त रहिए, bye bye, take care, good night. जहां भी रहिए अपने पढ़ाई में।